Hello my dear friends, welcome to Fullscore. स्वागत आप सभी लोगों का। मेरी आवाज़ आप लोगों तक आ रही है। तो आज की क्लास में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं SSC Baba की जो टेस्ट सीरीज़ है उसके मेंस के जो सेवेंथ टेस्ट सीरीज़ है उसके मैथ्स के बेस्ट क्वेश्चंस आज आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो ये जो पहला क्वेश्चन है बेसिकली देखेंगे आप कि हाईली कैलकुलेटिव क्वेश्चन है और शायद इसी वजह से इस क्वेश्चन में बच्चों को प्रॉब्लम हुई है। तो आइए देखते हैं, एक बार पढ़ते हैं। तो एक होलसेलर है, वो एट परसेंट की प्रॉफिट पे, ठीक, साथ फुटकर विक्रेता को यानी कि रिटेलर को एक घड़ी बेचता है। कितनी प्रॉफिट? एट परसेंट की प्रॉफिट। अब एट परसेंट को लिखने के कई तरीके हैं दोस्तों। फ्रैक्शन में आप लिखेंगे तो आप लिख देंगे दो बटा पच्चीस, टू बाई ट्वेंटी फाइव, या फिर इस परसेंटेज को दिखाने का एक और तरीका हो सकता है, हम कह सकते हैं जी हंड्रेड रुपीज़ अगर इसकी कॉस्ट प्राइस थी तो जो प्रॉफिट लेता है वो वो लेता है एट परसेंट, तो एक सौ आठ रुपये हो जाता है एट परसेंट प्रॉफिट के बाद। ठीक है, ये ठीक दो बातें हो गई। And the retailer sells it to a customer at a profit of twelve percent. अब रिटेलर क्या कर रहा है, बारह परसेंट की प्रॉफिट पे सामान को बेच देता है। बारह परसेंट को भी आप चाहो तो फ्रैक्शन में लिख सकते हो ट्वेल्व बाई हंड्रेड या फिर थ्री बाई ट्वेंटी फाइव। तो दो तरीके हैं क्वेश्चन को करने के। आप twenty five, twenty seven, twenty five, twenty eight वो जो आप करते हैं मल्टीप्लिकेशन वाला वो कर सकते हैं, ठीक है, या फिर एक सौ आठ बटा सौ वो सारा कुछ भी आप कर सकते हैं, ठीक। लेकिन है हाईली कैलकुलेटिव। एक काम आप और कर सकते हैं कि देखिए रिटेलर को जो प्रॉफिट हुआ है वो ट्वेल्व परसेंट हुआ है, एक सौ आठ रुपये में रिटेलर खरीदता है और बारह परसेंट का प्रॉफिट यानी कि बारह परसेंट एक सौ आठ का कितना होगा? आप कहेंगे कि ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स, बारह दशमलव नौ छः दिख रहा है प्रॉपर। इसमें जोड़ दीजिए one twenty point nine six आपको मिलती है फाइनल प्राइस, या आप कह सकते हैं वन ट्वेंटी वन के बहुत करीब है ये फाइनल प्राइस आपको मिल जाती है। कहते हैं जी कस्टमर ने दिया है eight double four eight rupees, आठ हजार चार सौ अड़तालीस, तो आठ हजार चार सौ अड़तालीस रुपये कस्टमर ने पे किए, लेकिन यहाँ पे हमको दिख रहा है कि कस्टमर ने एक सौ बीस दशमलव नौ छः रुपये पे किए। ठीक, पूछते हैं जी होलसेलर की आ, को कितने की घड़ी घड़ी पड़ी थी। होलसेलर की जो हमने कॉस्ट प्राइस ली है वो हंड्रेड ली है यहाँ पे, ठीक। तो हम चाहें तो one twenty point nine six से इसको भाग दे सकते हैं या वन ट्वेंटी वन ले सकते हैं, इंटू हंड्रेड कर देंगे तो हमें हमारी फाइनल आंसर मिल जाएगा। ठीक, तो बेसिकली ये मुझे लगा कि शॉर्टेस्ट कैलकुलेशन वाला हिसाब किताब हो सकता है। अदरवाइज इसी आठ चार चार आठ को एक बार एक सौ आठ से भाग देना था, सौ से गुणा, फिर एक सौ बारह से भाग सौ से गुणा, तो वो थोड़ा सा शायद बड़ा होता होता। ठीक है, so with this I am moving to next question. Calculation मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं, आप करेंगे। ठीक है, अच्छा भाई, जो भी बच्चे डबल ए ओ की तैयारी करना चाहते हैं तो उन्हें पता होना चाहिए कि Fullscore is the best platform for that. आप देखेंगे लगातार हमने सिलेक्शंस दिए हैं और इस बार जो हाईएस्ट रैंक रही हमारे बैच से ऑल इंडिया रैंक 4, और ये विक्रांत ऑल इंडिया रैंक इनकी है 8th, और इनकी जो रैंक है राघव की वो है ऑल इंडिया रैंक 9। तो 4 8 9, अ, सिंगल डिजिट में 3 रैंक्स रही हैं। तो कोई भी जो भी डबल ए ओ की तैयारी करना चाहता है उससे आप बोल सकते हैं कि Fullscore is the only place to prepare for double A O. हाँ, कोर्सेज हमारे अवेलेबल है हमारे ऐप पे, Fullscore ए ओ ऐप पे, वहाँ पे जाके बच्चा ज्वाइन कर सकता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो बेसिकली क्वेश्चन ठीक ठाक है, कोई खास प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए थी, लेकिन ये उन बच्चों को प्रॉब्लम ज़्यादा हुई होगी जिनकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा है, ठीक, तो वो रिपीटेटिव क्वेश्चंस की आदत होती है तो आप कुछ चीज़ें अज्यूम कर लेते हैं। आइए देखते हैं। तो एक गार्डन है 75 मीटर लंबा और 47 मीटर चौड़ा, मतलब लेंथ गार्डन की 75 मीटर और विड्थ जो दे रखी है वो दे रखी है 47 मीटर। प्यारे बच्चे, अगर हम गार्डन बनाना चाहें तो कुछ ऐसा दिख रहा होगा वो गार्डन, ठीक। ये 75 आपने ले लिया और इधर आपने ले लिया 47, ठीक। आगे क्या कहते हैं, it has 2 metre wide pavements, 2 metre का फुटपाथ है, all around it inside and outside, मतलब फुटपाथ अंदर भी है एक और एक फुटपाथ बाहर भी है। तो मैं अगर आपसे पूछूं, ये अंदर एक दोस्तों ये हो गया फुटपाथ वाला, अंदर वाले फुटपाथ का अगर मुझे एरिया निकालना हो तो मैं निकाल सकता हूं। प्यारे बच्चे कहते हैं कि एक फुटपाथ बाहर भी है, तो आइए चलिए वो फुटपाथ भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो भैया यहाँ पे ऐसे रहा होगा, ठीक है, दो दो मीटर का ये आपका बाहर वाला फुटपाथ, ठीक, right. What is the cost of construction of the pavement at the rate of rupees 5 per square metre? हमें उस फुटपाथ के निर्माण की लागत बतानी है, 5 पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से वो बनेगा। सबसे पहले फुटपाथ का एरिया निकालना पड़ेगा। प्यारे बच्चे आप देखिए जो एकदम बाहर वाला ट्रायंगल रेक्टेंगल है जो मैंने ब्लैक से बनाया है, अगर हम उसका एरिया निकाल लें और फिर जो रेड वाला रेक्टेंगल है उसका एरिया निकाल लें, अगर बड़े वाले में से छोटे वाले के एरिया को माइनस कर दें तो जो टोटल एरिया है अंदर वाले फुटपाथ का और बाहर वाले फुटपाथ का वो दोनों ही आ जाएगा हमारे पास, टोटल एरिया आ जाएगा और उसको 5 से मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल लेंगे। आइए देखते हैं बाहर वाले फुटपाथ का एरिया, मतलब लंबाई और चौड़ाई कितनी है। ये प्यारे बच्चे आपको 75 इधर दे रखा है, इधर 47, 75 जो है दो इधर बढ़ा दीजिए, दो इधर, 79 हो जाएगा, 77 89 79, ठीक, लंबाई हो गई। और ये जो 47 है दो ऊपर दो नीचे बढ़ेगा तो 47 4 51 हो जाएगा। लंबाई गुणे चौड़ाई आप कर देंगे, लेंथ इंटू ब्रेथ, आपको एरिया मिल जाएगा।
ठीक है भाई। अब देखिए प्यारे बच्चे, <clears throat> जो अंदर वाला फुटपाथ है उसका एरिया निकालने के लिए आपको दे रखा है ये 75 और 47 है ना। अब 75 में से दो इधर कम करिए, दो इधर, कितना बचा? आप कहेंगे 71 और 47 में से प्यारे बच्चे जो आपको 47 दे रखा था, दो ऊपर दो नीचे कम कर देंगे, आपको मिल जाएगा 43। अगर मैं ये मल्टीप्लाई करके इसको माइनस कर दूं मल्टीप्लाई करके, तो मुझे बीच वाले का एरिया मिल जाएगा। और अगर उसी को मैं 5 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, जो 5 रुपया दिया था पर स्क्वायर मीटर, तो मुझे टोटल वो रुपए मिल जाएंगे जितना इसके निर्माण में खर्च होगा, जो, जो बनाने में खर्च आएगा। तो यहां से ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ता हूं, यहां से वैल्यू आपको निकालनी है। प्योर मल्टीप्लिकेशन तो भैया करना पड़ेगा इस क्वेश्चन में। ठीक प्यारे बच्चे, आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं एक अगला क्वेश्चन। ठीक, एक आदमी है जिसने एक स्कूटर खरीदा है और उसकी शर्त क्या है कि वह डाउन पेमेंट करना चाहता है। कितने की डाउन पेमेंट करता है? बारह हजार रुपए की दोस्तों वह डाउन पेमेंट कर देता है। ठीक, एंड he will pay सोलह सौ अस्सी रुपए एक साल बाद, सोलह सौ अस्सी रुपए एक साल बाद देगा। ठीक, अच्छा जी बढ़िया है। और five two nine two after two years, और दो साल बाद देगा बावन सौ बानवे रुपए, five two nine two rupees दो साल बाद दे देगा। राइट, ओके ठीक। If the amount were paid at five percent compound interest, जो अमाउंट आपको पे करनी थी पांच परसेंट की चक्रवृद्धि ब्याज के साथ पे करनी थी, तो आपको प्राइस बताना है स्कूटर का। प्यारे बच्चे यहां पे एक बात ध्यान देने वाली है, ये एक साल बाद आप दे रहे हैं। अगर आप एक साल पहले देते तो इतनी रकम नहीं देते, इस पे आप पांच परसेंट ब्याज के साथ है ये, मतलब ये वन हंड्रेड फाइव परसेंट है, राइट। लेकिन एक साल पहले कितना देना पड़ता, तो प्रिंसिपल निकालना है अगर, मतलब शुरू में स्कूटर का मूल्य निकालना है, तो ये तो भैया एक सौ पांच परसेंट है, आप चाहें तो इक्कीस भी ले सकते हैं नीचे, ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी, एक सौ पांच बटा सौ और बीस ऊपर। ठीक प्यारे बच्चे, ये बता देगा हमें जो भी निकल के आता है कि हमें कितने रुपए स्कूटर वाले, मतलब एक साल पहले सोलह सौ अस्सी ना देके कितना देना पड़ता। अब ये जो फाइव टू नाइन टू है, इसमें दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज लगा हुआ है, मतलब दो बार इक्कीस इंटू बीस हुआ है, सीधी बात, या one plus R by hundred whole to the power one plus R by hundred whole to the power two करेंगे तो भी आपको वही बात मिलेगी, है ना। ठीक है प्यारे बच्चे, ये आप जानते हैं फॉर्मूला ए बराबर पी, है ना। तो यहां से आप देखेंगे ए बराबर पी, ये हो जाएगा इक्कीस बटा बीस का स्क्वायर, ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी का स्क्वायर। तो अगर आपको पी चाहिए प्रिंसिपल, तो इसको उधर ले जाके ट्वेंटी बाई ट्वेंटी वन कर देंगे आप, तो प्लस कर दीजिए ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको करने के और भी मतलब तरीके हैं, बट ये मुझे लगता है शायद थोड़ा सा दो चार सेकंड ज़्यादा ले, बट बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका है, ठीक। तो आप देखेंगे ट्वेंटी वन एट जा वन सिक्सटी एट अस्सी, मतलब सोलह सौ रुपये। सोलह सौ का वैसे भी ये हम डायरेक्ट भी कर सकते थे कि भैया सोलह सौ का पाँच परसेंट अस्सी रुपया होगा, ठीक है। ये बारह हज़ार आप इधर दे रहे हैं, सोलह सौ आपको यहाँ देनी है, इसका आपको निकालना पड़ेगा इक्कीस दूनी बयालीस, दस बावन, इक्कीस पचे एक सौ पाँच, चार नौ, इक्कीस दूनी बयालीस, ठीक। इक्कीस इक्कम इक्कीस, चार बच गया, इक्कीस दूनी बयालीस बारह, तो दो दूनी चार, बारह चौके अड़तालीस, फोर्टी एट हंड्रेड ये आ गया प्यारे बच्चे, ठीक है। अब आप एक काम करिए, इनको टोटल कर दीजिए, अड़तालीस सोलह चौंसठ सौ अट्ठारह हजार चार सौ, तो है कहीं, ये रहा fourth option, eighteen thousand four hundred is the right answer. तो ये आ गया भैया आपका आंसर, ठीक है, राइट। तो चलें अगले क्वेश्चन की तरफ, आइए चलिए अगला देखते हैं क्या है प्रश्न हमारे पास। तो ये रहा प्यारे बच्चे, ये बड़ा ही मुझे एक लवली सा क्वेश्चन लगा, बड़ा प्यारा सा प्रश्न। आइए देखते हैं। कहते हैं कि एक आदमी है, अपनी जर्नी स्टार्ट करता है सुबह मॉर्निंग में, वह कवर करता है three by eight of his journey, तीन बटा आठ जर्नी का तीन बटा आठ कवर कर लेता है टिल इलेवन ए एम, ग्यारह बजे तक। जर्नी का कितना, तीन बटा आठ हिस्सा कवर कर लेता है ग्यारह बजे तक, और पांच बटा छह हिस्सा जर्नी का, पूरी जर्नी का तीन बटा आठ ग्यारह तक, और उसी पूरी जर्नी का अगर वो चलता ही रहता तो पूरी जर्नी का फाइव बाई सिक्स पार्ट, पांच बटा छह पार्ट वह कवर कर लेता है साढ़े चार पी एम तक, शाम के साढ़े चार बजे तक, ठीक है दोस्तों, ओके। आगे कहते हैं when did he start his journey, कितने बजे शुरू किया था, तो तीन बजे आठ हिस्सा ग्यारह बजे खत्म करता है। तो अगर पता चल जाए मुझे किसी तरह की तीन बटा आठ हिस्से में कितना टाइम लगा, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, मैं उतना ही ग्यारह एम से पीछे चला जाऊंगा और मुझे पता चल जाएगा कि इसने कितने बजे स्टार्ट किया था, ठीक। तो एक काम करते हैं, पाँच बटा छः हिस्सा कवर करने में ये पूरा साढ़े चार बज जाते हैं, तीन बटा आठ हिस्से में ग्यारह बजते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो पाँच बटा छः माइनस तीन बटा आठ, ये जो पाँच बटा छः हिस्सा है इसमें से तीन बटा आठ हिस्सा अगर आप माइनस कर दें तो आप कहेंगे कि सर उसको कवर करने में साढ़े पाँच घंटे लगते हैं। ग्यारह बजे से साढ़े चार बजे तक जो वो कवर करता है वह इनका डिफरेंस ही तो कवर करता है, पहले ही तीन बटा आठ ग्यारह बजे तक कवर कर चुका था, टोटल पाँच बटा छः साढ़े चार, तो पाँच बटा छः में से अगर ये तीन बटा आठ माइनस कर दूं तो मुझे पता चल जाएगा कि इसने साढ़े पाँच घंटे यानी कि ग्यारह बटा दो घंटे में कितना कवर किया है ना, राइट, मुझे पता चल जाएगा। तो एक काम करते हैं प्यारे बच्चे, एक काम करते हैं, इसका एलसीएम ले लो आप, आप देखोगे एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, बीस माइनस नौ है ना बटा चौबीस, इसको कवर करने में इसको लगता है ग्यारह बटा दो घंटा, ये डिस्टेंस है। ग्यारह बटा चौबीस डिस्टेंस को कवर करने में लगता है ग्यारह बटा दो घंटा, ठीक है, राइट। आगे आइए, अब हमें क्या जानना था कि भैया तीन बटा आठ डिस्टेंस को कवर करने में कितना टाइम लगता है, उतना ही हम पीछे जाएंगे। मैंने कहा चलो जी तीन बटा आठ का निकाल लेते हैं। ग्यारह बटा चौबीस का ये है तो एक का कितना हो जाएगा, इसी को आप ट्वेंटी फोर बाई इलेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे और थ्री बाई एट के लिए थ्री बाई एट से आप मल्टीप्लाई कर देंगे। अब प्यारे बच्चे आप देखिए ध्यान से, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, इलेवन, ठीक है, नाइन बाई टू आवर्स लगते हैं, मतलब नाइन बाई टू आवर्स का मतलब साढ़े चार घंटा इसको तीन बटा आठ हिस्सा कवर करने में लगता है। तीन बटा आठ हिस्सा कवर करता है, ग्यारह बजे पहुंचता है और उसको कवर करने में साढ़े चार घंटे लग रहे हैं, फोर एंड हाफ आवर्स। तो ग्यारह बजे से चार घंटा पीछे जाइए, सात बज जाएगा, आधा घंटा और पीछे साढ़े छः बजे, मतलब इसने साढ़े छः बजे अपनी जर्नी शुरू की थी, ठीक। तो बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन, लॉजिकल क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, ठीक। अब दोस्तों ये हमारे पास अगला क्वेश्चन है, आइए चलिए इसको देखते हैं और एक बार ट्राई करते हैं करने की। दिया है three x plus two y का whole cube minus this cube बराबर ये ये ये, ठीक है। अब एक तरीका ये है कि हम इन क्यूब्स को ओपन करें, a cube plus b cube plus three a b bracket ये सब करके, ठीक है। या फिर हम एक काम कर सकते हैं, a cube minus b cube है ये, मान लें कि ये पूरा ए है और ये पूरा बी है, ठीक। तो a cube minus b cube की फॉर्म में ये दे रखा है हमें, और जिसका फॉर्मूला होता है ए माइनस बी और दूसरे ब्रैकेट में a square plus b square plus a b. तो हमें तो इसकी ए यहाँ पे जो कुछ चीजें हैं उनकी वैल्यूज अभी फाइंड करनी है, लेकिन जो पहला ब्रैकेट है वो सॉर्टेड है एकदम, वो x प्लस फाइव वाई दे रखा है। तो क्या ये हमें a minus a cube minus b cube a minus b देगा हमें, ये ये चीज देखनी पड़ेगी। तो एक बार एक काम करते हैं, इसको a माइनस बी की फॉर्म में लिख के देखते हैं क्या x प्लस फाइव वाई आता है। तो a माइनस बी जब दोस्तों आप करेंगे three x minus two x आपको मिल जाएगा x, और टू वाई ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो two y plus three y मिल जाएगा फाइव वाई। तो ये चीज़ तो एकदम सॉर्टेड है, आपको फिर बस निकालना है a square plus b square plus a b जो बचा हुआ पार्ट है और उसको इससे कंपेयर कर देना है। तो आइए चलिए a square plus b square plus a b find करते हैं, ठीक। ये रहा आपका three x plus two y का होल स्क्वायर लिख दो आप, a square plus two x minus three y का होल स्क्वायर लिख दो, plus b square हो गया दोस्तों, प्लस ए बी। तो ए बी के लिए आप लिख देंगे प्यारे बच्चे three x plus two y और क्या लिखेंगे आप, two x minus three y. ठीक है दोस्तों, इतनी चीज आपने लिख दी। आइए एक काम और करते हैं, अब ब्रैकेट्स को ओपन करना शुरू करते हैं। ठीक, तो आप देखेंगे a plus B का होल स्क्वायर है, जो कि हो जाएगा a square plus b square plus two a b. तो टू ए बी कितना देगा दोस्तों, ट्वेल्व एक्स वाई दे देगा। फिर यहां देखिए two x minus three y का होल स्क्वायर है, ये बनेगा a square plus b square minus दो तिया छह दूनी बारह, बारह एक्स वाई। ठीक है दोस्तों, फिर आगे चलिए आप इसको देखिए, ये देगा आपको सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का, तो प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस देखेंगे नाइन एक्स वाई हो रहा है इधर फोर एक्स वाई, तो माइनस फाइव एक्स वाई आपको मिल जाएगा। ठीक है, और प्यारे बच्चे आप देखेंगे माइनस सिक्स वाई स्क्वायर भी आपको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब एक काम करिए, जितने एक्स स्क्वायर वाले हैं सबको एक साथ लाइए, जितने वाई स्क्वायर वाले हैं एक साथ लाइए और एक्स वाई वालों को एक साथ। तो nine x square, four x square और सिक्स एक्स स्क्वायर, नौ चार तेरह छः उन्नीस, नाइनटीन एक्स स्क्वायर मिलता है प्यारे बच्चे। यहां देखिए four y square, nine y square और माइनस सिक्स, नौ चार तेरह, तेरह में से छह गया सात, सेवन वाई स्क्वायर आपको मिल जाएगा। प्यारे बच्चे ध्यान से देखेंगे आप, ये है ट्वेल्व एक्स वाई, राइट, और यहां पे है माइनस ट्वेल्व एक्स वाई, तो ये दोनों तो हो जाएंगे भैया कैंसिल, मिल जाएगा माइनस फाइव एक्स वाई। ठीक, तो यहां पे लिख दिया दोस्तों आपने माइनस फाइव एक्स वाई, ये चीज आपको मिल गई। अब यहां पे आपको दे रखा था a x square plus c y square plus b x y, तो बताइए आप जरा इससे, इससे इसको आप कंपेयर करिए बहुत ही आराम से। ए एक्स स्क्वायर यहां लिखा है, यहां लिखा है नाइनटीन एक्स स्क्वायर, तो प्यारे बच्चे ए बराबर कितना होगा, उधर ए एक्स स्क्वायर इधर नाइनटीन एक्स स्क्वायर, ए बराबर नाइनटीन, यहां लिखा है सी वाई स्क्वायर और ये सेवन वाई स्क्वायर, मतलब सी बराबर seven, c y square seven y square, c बराबर सेवन, और बी एक्स वाई है माइनस फाइव एक्स वाई है, तो बी बराबर जो है दोस्तों वो है माइनस फाइव। ठीक है प्यारे बच्चे, अब मुझे बताइए आप कि a plus b minus two c कितना होगा, a plus b minus two c. तो एक काम करिए, a is nineteen plus b आपसे कह रहे हैं माइनस फाइव कर दीजिए, माइनस टू सी कह रहे हैं, माइनस टू इंटू सेवन कर दीजिए आप, क्योंकि सी की वैल्यू सेवन है। उन्नीस में से पाँच गया चौदह और चौदह में से चौदह गया zero, zero will be the right answer in this case. ठीक है, तो I hope it is very clear to you. So this was the last question. Thank you everyone, have a nice day, keep studying, keep enjoying. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।